तो इस वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं कि भारत के ऊपर गवर्नमेंट बैक्ड hackers ने और अटैकर ने 500 बार हमले किए। क्या सरकार भी हैकर्स को पालती है? क्या ऐसे भी कई देश हैं जहां पर सरकारें खुफिया तौर पर हैकर्स को हायर करती हैं ताकि वो ऐसी चीजें हैक कर सके या दूसरे देशों की सीक्रेट इंफॉर्मेशन को निकालकर उनके देश को प्रोवाइड कर सके? TAG ने, यानी कि थ्रेट एनालिसिस ग्रुप जो कि गूगल चलाता है, ये गूगल का ग्रुप है जो कि दुनिया भर में जितने भी थ्रेट्स हैं, जितने भी साइबर अटैक्स हैं, उन पर एनालिसिस करता है। एनालिस्ट होते हैं, साइबर सिक्योरिटी एक्सपर्ट होते हैं गूगल के हायर किए गए। वो ये पता लगाते हैं कि दुनिया भर में कहाँ कौन सा थ्रेट आ रहा है, कौन सा वायरस आ रहा है, कौन से हैकिंग अटैक परफॉर्म किए जा रहे हैं। 12,000 से भी ज्यादा हैकिंग अटैक्स परफॉर्म किए गए पूरी दुनिया भर में जो कि गवर्नमेंट बैक्ड थे। मतलब सरकारों ने ऐसे हैकर्स को हायर किया हुआ था जो कि दूसरे सरकार या फिर दूसरे लोगों की इंफॉर्मेशन को हैक करके सरकार को प्रोवाइड करा रहे थे, और उनकी जो भी फंडिंग कर रही थी, जो भी ऑर्गेनाइजेशन थी, वो सरकारी ऑर्गेनाइजेशन थी और जो सरकार की थी। ये गूगल ने खुलासा किया है। हालांकि जितने भी प्रेस के लोग हैं उन्होंने गूगल से पूछा एग्जैक्ट नंबर आप हमें बताइए, तो एग्जैक्ट नंबर तो पता नहीं है, लेकिन 500 लोगों के ऊपर टारगेट किया गया है भारत में, जो कि हाई लेवल के लोग हैं जिनकी इंफॉर्मेशन लीक करने से दूसरे देशों को फायदा हो सकता है या तो किसी भी वर्ग के जो भी छुपी हुई एजेंसी है उनको फायदा हो सकता है। तो इसके बारे में हम बात करने वाले हैं। भारत में 500 हुआ है जो कि मॉडरेट लेवल है। मैं आपको बता दूं सबसे कम ऐसे अटैक्स ब्राजील और चाइना में हुए हैं जो कि 100 से भी कम है। अब ऐसा क्यों है? चाइना के बारे में आप जानते होंगे, चाइना की हैकिंग आर्मी, हैकर्स की आर्मी के बारे में भी आप जानते होंगे। वहां पर ऐसी फोर्स, टास्क फोर्स है जो कि दूसरे देशों के या जितने भी बड़े बड़े लोग हैं उनको टारगेट करती है एंड उनकी इंफॉर्मेशन निकाल कर अपने देश के भले के लिए इस्तेमाल की जाती है। चाइना के ऊपर तो यह भी आरोप लगाया कि चाइना के जो भी प्रोडक्ट होते हैं वो हमारे देश के और बहुत सारे देशों के जितने भी नागरिक होते हैं उनकी पर्सनल इंफॉर्मेशन, उनकी पसंद नापसंद और बहुत सारी चीज़ें वो लोग कैप्चर करते हैं, डेटा कलेक्ट करते हैं और अपने भले के लिए या अपनी स्ट्रैटेजी बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। चाइना का ये मानना है कि अब जो भी वॉरफेयर होगी, जो भी लड़ाइयाँ होगी, वो हथियारों से तो होंगी ही, लेकिन आगे चलकर साइबर वॉरफेयर भी एक बहुत बड़ी चीज़ होने वाली है जिसके लिए चाइना बहुत पहले से ही तैयार है। बाकी सारे देशों में ये सारी चीज़ें इतनी देखने को नहीं मिलती और चाइना और अमेरिका और ये सारे जितने भी देश हैं और भारत के जितने भी कनेक्शन है चाइना के और भारत के इस तरीके से रहे हैं कि उनकी कंपनियों पर भी यहाँ से काफ़ी बार इल्ज़ाम जा चुका है कि डेटा कलेक्ट कर रहे हैं हमारा। हालांकि हमारे जितने भी स्पेशल फोर्सेस के लोग थे या जितने भी पुलिस के या पैरामिलिट्री फोर्सेस के लोग थे, उनको मनाही थी कि आप ऐसे फ़ोन इस्तेमाल ना करें जो आपका डेटा वगैरह लीक हो, क्योंकि आप एक आम नागरिक नहीं हैं और आपकी इन्फॉर्मेशन लीक होने का मतलब है भारत की सुरक्षा को कॉम्प्रोमाइज़ कर देना, जो कि बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है। इसीलिए सस्ते चाइनीज़ मोबाइल इस्तेमाल इस्तेमाल करने के लिए लोग मना करते हैं। और एंड्रॉयड तो वैसे भी इतना सिक्योर प्लेटफॉर्म नहीं है क्योंकि इसके बहुत सारे कंपोनेंट ओपन सोर्स हैं और इसकी एप्लीकेशंस बहुत सारी हैं जिससे वो द्वार खुल जाते हैं, ऐसे रास्ते खुल जाते हैं, बैक डोर्स, पेलोड और ऐसे वायरसेस के जो कि नुकसान पहुंचा सकते हैं और जो डेटा को चुरा कर दूसरे देशों को प्रोवाइड कर सकते हैं। और ये जो भी अटैक्स मैंने आपको बताए जुलाई, अगस्त, सितंबर या कुछ महीनों के ही ये हैं, साल भर का तो मैंने बताया भी नहीं आपको, इतने अटैक्स परफॉर्म कराए जाते हैं और ये देश कराते हैं। अब कौन देश कराते हैं? ऐसा होता है ना कि जिस देश के यहाँ कम हो रही हैं ये सारी चीज़ें, ऐसा हो सकता है कि वही दूसरे देशों पर करा रहा हो, लेकिन इसके कोई पुख्ता सबूत नहीं है। लेकिन ये चीज़ें सामने आई हैं कि गवर्नमेंट के जो हैकर्स हैं वो दूसरे कंट्रीज़ में या अपनी कंट्रीज़ में भी बहुत सारे लोगों को हैक करने की कोशिश करते हैं, उनका डेटा निकालने की कोशिश करते हैं। ये कोई नई चीज़ नहीं है। मैं आपको बता दूं कि हैकर्स को ऐसे हायर करना और डेटा निकलवाना ये सरकारें बहुत पहले से करती हुई आ रही हैं। और हैकिंग कैटेगरी में गवर्नमेंट बैक्ड हैकर्स होते हैं जिनका इंटेंशन सिर्फ इतना ही होता है कि जितनी भी हाईली कॉन्फिडेंशियल या जितनी भी सीक्रेट चीज़ें हैं उनको निकालकर सरकार को प्रोवाइड किया जाए, जिसे पता रह सके कि दूसरा देश कहीं हमारे अगेंस्ट कुछ प्लानिंग तो नहीं कर रहा, उनकी डेटा सिक्योरिटी कैसी है, उनके नागरिक क्या कर रहे हैं, उनके स्पेशल फोर्सेस के जो लोग हैं उनके बीच में क्या बातें चल रही हैं। तो ये सारी चीज़ें इंटेलिजेंस वाले पता लगाते हैं और इसीलिए ऐसे हैकर्स को हायर किया जाता है। ये हैकर्स बहुत ही नॉर्मल जॉब करने वाले लोग भी हो सकते हैं या शौकिया तौर पर हैकिंग करने वाले लोग हो सकते हैं, या तो ये प्रोफेशनल इथिकल हैकर्स भी हो सकते हैं। इनको कोई पता नहीं लगा सकता ये लोग कौन हैं, ये हमारे ही बीच छुप कर रहते हैं, हमारे बीच एक नॉर्मल सी जॉब कर रहे होते हैं, लेकिन समय मिलने पर ये सरकार को इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं। एक तरह से जासूस होते हैं साइबर वर्ल्ड के, जैसे कि जितनी भी जासूसी एजेंसियां होती हैं ऐसे ही जासूसी हैकर भी होते हैं जो कि सरकार के लिए काम करते हैं, उनको पैसे मुहैया कराए जाते हैं। आपको देखने में ये लगेगा कि वो सरकार के नॉर्मल एम्प्लॉय हैं। मैं सिर्फ भारत की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं बात कर रहा हूँ जितने भी देश हैं जो ऐसी चीज़ें करते हैं, और ज़्यादातर देश ऐसा करते हैं। तो वो क्या करते हैं, सरकारी जॉब पे जो लोग नॉर्मली काम कर रहे होते हैं, जैसे नेशनल टेलीविज़न का कोई एडिटर है या ऐसे कोई भी काम करने वाला जो टेक्निकल फील्ड में काम कर रहा है, लेकिन वो सरकार के लिए सीक्रेटली ये चीज़ें भी करता है जिससे उनकी फंडिंग होती है, उनको पैसे प्रोवाइड किए जाते हैं और वो अच्छी लाइफस्टाइल अपनी बिताते हैं। लेकिन जैसे कि आप जानते हैं कि गूगल किसी भी एक सरकार का नहीं है। गूगल वैसे है अमेरिका में काम कर रहा है तो अमेरिकी सरकार का दबाव तो रहता ही है गूगल के ऊपर, लेकिन गूगल एक ऐसी कंपनी है जो कि दुनिया भर के हर कोने में काम कर रही है। अलग अलग देशों में गूगल है, उनके हेडक्वार्टर्स हैं, वो बिजनेस करते हैं। तो सिर्फ अब गूगल सिर्फ अमेरिका तक ही सीमित नहीं है, तो पूरे देश की जितने भी थ्रेट्स हैं उनको एनालिसिस करती है उनकी, और ये रिपोर्ट उन्होंने ऑफिशियली रिलीज़ की है कि ऐसा हो रहा है। तो ये खतरे वाली बात है अगर हम किसी दूसरे देश का टेक प्रोडक्ट इस्तेमाल कर रहे हैं जिसमें बहुत ज़्यादा रिस्क है, जैसे कि एंड्रॉयड, जैसे कि दूसरे देश के कैमराज, सस्ते फ़ोन जिनकी ब्रांडिंग नहीं होती। आप जानते होंगे चाइनीज़ फ़ोन मिलते हैं जिनकी कोई ब्रांडिंग नहीं होती, उनके ऊपर कोई नाम नहीं लिखा होता। ये वो दौर एक ऐसा था जब चाइनीज़ मोबाइल बहुत ज़्यादा पॉपुलर थे। ये फ़ोन हुआ करते थे बड़े स्पीकर वाले, मतलब इतना बड़ा स्पीकर होता था, ऐसा लगता था डीजे चल रहा है।
मुझे मालूम नहीं आपको पता है या नहीं पता है, बट एक वक्त ऐसा था जब चाइनीज फोन आते थे, उनके ऊपर कोई ब्रांडिंग नहीं होती थी, कोई कंपनी का नाम नहीं लिखा होता था। लाल कलर के, पीले कलर के बड़े बड़े स्पीकर वाले फोन आते थे, इतने मोटे मोटे, 3-3, 2-2 हज़ार रुपए के मिल जाया करते थे। ये वो जमाना था जब नोकिया का एक नॉर्मल सा दिखने वाला फोन भी बहुत महंगा आया करता था, लेकिन चाइनीज फोन 2 या 3 हज़ार रुपए के सारे फीचर्स के साथ आया करते थे, बड़ी बैटरी के साथ और बहुत बड़े स्पीकर के साथ। और टच स्क्रीन फोन जो भी सबसे पहले मार्केट में सस्ते आए वो चाइनीज फोन ही आए थे। बाद में इंडियन कंपनीज ने भी ऐसे फोन को लेकर उनकी ब्रांडिंग अपना ठप्पा लगाकर बेचने लगे, लेकिन शुरुआत ऐसे ही फोन से हुई थी। और यही फोन शुरुआत थी भारत का डेटा कलेक्ट करने की। मेरे पास एक फ़ोन था जिसकी कोई नाम नहीं था, जिसकी कोई ब्रांड नहीं था, वो मैंने 2200 रुपये का खरीदा था। ये बात है 2008 की, और वो फ़ोन अपने आप कहीं ना कहीं मैसेज भेजता था जिसके लिए 3 रुपये अक्सर दिन में कट जाया करते थे मेरे। मुझे नहीं पता था कि मेरा फ़ोन ये मैसेजेस कहाँ भेज रहा है। बाद में मैंने पता लगाया, मैंने जब इसको अच्छे से स्टडी किया तो पता लगा चाइना का एक नंबर है जहां पर मेरा IMEI number send हुआ है, मेरे मैसेजेस सेंड हुए हैं और मेरे कॉन्टैक्ट में जितने भी कॉन्टैक्ट हैं वो सारे वो खुफिया तौर पर रात को अपने आप मैसेज सेंड कर रहा है और चाइना में बैठे किसी सेंटर पे या किसी इंसान को इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहा है। ध्यान दें कि यहाँ पर मैं चाइनीज़ फ़ोन में कोई भी अलग से सॉफ्टवेयर नहीं डाल सकता था, यहाँ पर सिर्फ उन्हीं के जो सॉफ्टवेयर डले हुए थे वही चलते थे। तो कोई भी बात ऐसी बनती ही नहीं है कि कोई मालवेयर मैंने डाल लिया हो। ये पूरे तरीके से मैं जान चुका था कि ये मालवेयर चाइना से ही डल के आया है जो कि मेरी इंफॉर्मेशन को लीक कर रहा है। बाद में उस फोन के ऊपर ईंट मार के मैंने उसे तोड़ दिया। <laughs> जी हाँ, तो ये मैंने आपको बता दिया कि कैसा हो रहा है, गवर्नमेंट कैसे क्या क्या चीज़ें कर रही है, आपको कैसे सिक्योर रहना चाहिए, क्या आप इस चीज़ के टारगेट हो सकते हैं। अब देखिए, आप अगर गवर्नमेंट ऑफिशियल नहीं है, आपके ऊपर भारत की रक्षा की या किसी भी बड़ी कोई जिम्मेदारी आपके ऊपर नहीं है, तो बहुत ही कम चांसेस हैं कि आप टारगेट हो पाओ। अगर आप टारगेट हो भी रहे हो तो वो उस लेवल पर आप नहीं होंगे। लेकिन अगर सारी जनता की ये लोग एकदम मास सर्वेलेंस करना चाहें तो उसमें आप उसका हिस्सा हो सकते हो। क्या पता आपकी इंफॉर्मेशन भी लीक कर रहा हो कुछ लोगों की, या किसी ऐसी ऑर्गेनाइजेशन में आप काम कर रहे हो, सरकारी उसमें काम कर रहे हो, तो आपकी इंफॉर्मेशन लीक हो सकती है और ये देश ऐसा फायदा उठा सकते हैं। आपको सिक्योर रहना ही पड़ेगा, प्राइवेसी मैटर करती है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी और इथिकल हैकिंग में आपका इंटरेस्ट है, आप एक इथिकल हैकर बनना चाहते हैं और ऐसी सारी इंफॉर्मेशन की डीप जानकारी और नॉलेज आप प्राप्त करना चाहते हैं, आप भी अच्छे से सोच पाएं और साइबर सिक्योरिटी की दुनिया में कुछ कर पाएं, एक हैकर बन पाए। सिर्फ 299 रुपीज़ में आपके पास मौका है, आप ऐसा बन सकते हैं। हिंदी लैंग्वेज में, आपको कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं आती, कोई बात नहीं, अगर आप हिंदी समझते हैं और आपके पास कोई भी डिवाइस है जिसमें आप वीडियो देख सकते हैं तो आप ये कोर्सेज से इथिकल हैकिंग बहुत ही आसान भाषा में सीख सकते हैं। तो डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना है, आपको बेल आइकॉन प्रेस करना है, उसके कोई भी पैसे नहीं मिलते और आप मुझसे जुड़े रहेंगे ताकि मैं जब भी कोई नई वीडियो डालूं आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आपकी कोई भी वीडियो मिस ना हो। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good bye.
Wastelands through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll Through the wastelands, through the highways, and on.